Desi jadi butiyan की प्रमाणिक जानकारी देने वाले आपके अपने चैनल Desi jadi butiyan पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे घुटनों के दर्द यानी नी जॉइंट पेन के बारे में। घुटनों के दर्द के कई कारण हो सकते हैं, जैसे लिगामेंट में इंजरी या टीयर होना, osteoarthritis जिसे हम संधिवात कहते हैं, रूमेटॉइड आर्थराइटिस जिसे Ayurveda में आमवात कहा जाता है, या फिर अगर आपका वजन ज़्यादा है तो उस कारण से भी घुटनों में दर्द हो सकता है। ऐसी ही कई सारी वजह हैं जिस कारण से घुटनों में दर्द होता है। इन्हीं में से आज हम बात करेंगे osteoarthritis की, जिसे Ayurveda में संधिवात कहा जाता है। Osteoarthritis में जो घुटनों में दर्द होता है वह डीजनरेटिव चेंजेस के कारण होता है। आजकल लगभग 40 से 50 की उम्र के बाद हमारी हड्डियां घिसने लगती हैं। जॉइंट्स के बीच में जो लिक्विड होता है वह कम हो जाता है, जिस कारण चलने में तकलीफ होती है। Ayurveda में भी कहा जाता है कि वात के बढ़ने से और स्निग्धता के कम होने से संधिवात हो जाता है। इसके इलाज के लिए आज मैं आपको बताने जा रही हूँ Ayurveda की जानुबस्ति, और इसकी खास बात यह है कि आप इसे घर पर ही कर सकते हैं। दोस्तों, आजकल सभी लोग नी जॉइंट पेन, घुटनों के दर्द से बहुत परेशान हैं और अपना सारा पैसा उसमें लगा रहे हैं। दोस्तों, Ayurveda आपको एक ऐसी विधि बता रहा है जिसके द्वारा आपको कम खर्च में ही बहुत ज़्यादा आराम मिलने वाला है। दोस्तों, Ayurveda में घुटनों को जानु कहा जाता है और घुटनों पर तेल को धारण करना जिससे कि वह अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके, यही जानुबस्ति है। यह पंचकर्म की एक क्रिया है जिसकी संपूर्ण विधि, इसमें प्रयोग होने वाली सामग्री, इसमें कौन सा तेल यूज करते हैं, इसे करते समय कौन सी सावधानियां हमें रखनी है, इन सब के बारे में डिटेल में आपको बताऊंगी। दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं जिससे हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहले जानुबस्ति के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी यह देखते हैं। जानुबस्ति के लिए सबसे पहले उड़द की दाल का आटा हमें चाहिए। आप चाहें तो उड़द की छिलके वाली या बिना छिलके वाली दाल लेकर उसे घर पर ही मिक्सर में डाल आटा बना सकते हैं। उड़द का आटा स्टिकी होता है और आसानी से चिपक जाता है, इसलिए हम इसे ही यूज करते हैं।
इसके अलावा हमें चाहिए तेल। यहाँ मैं लघु विषगर्भ तेल आयुर्वेद में जो बताया गया है वह यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो महानारायण तेल, सहचर तेल, निर्गुंडी तेल, तिल का तेल या सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कॉटन या कपास का टुकड़ा हमें चाहिए। एक कपड़ा या एक गॉज पीस भी हमें चाहिए होता है। सबसे पहले हमें आटे को गूंथना है। उड़द का आटा बहुत ही कम पानी में आसानी से गुथ जाता है। इस आटे को आप एक बार गूंथ कर फ्रिज में रखकर तीन बार यूज कर सकते हैं। अगर आपको उड़द का आटा नहीं मिलता है तो गेहूं का आटा यूज कर सकते हैं, लेकिन वह अच्छे से चिपकता नहीं है और तेल गिरने का खतरा रहता है। इसीलिए कोशिश करें कि आप उड़द का आटा ही यूज करें। आटा जब गुथ जाए तो उसे रोल करें, फिर थोड़ा-थोड़ा चपटा कर लें। जैसा कि आप वीडियो में देख ही रहे हैं, इसकी हमें एक रिंग बनानी है, इसलिए हमें इसे थोड़ा चपटा करना होता है। चपटा करने के बाद उसे किनारों पर से जोड़ दें। जोड़ने पर एक घेरा और रिंग बन जाती है। यही रिंग हमें यूज करना है। इस रिंग को उठाकर दर्द वाली जगह के चारों ओर रख दें। फिर धीरे-धीरे उसे उंगली की सहायता से पानी लगा लगा कर चारों तरफ से चिपकाएं। यह दोस्तों बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोसेस है, क्योंकि आटा अगर अच्छे से चिपकता है तो हम जो तेल डालेंगे वह लीक नहीं करेगा, या फिर अगर आटा अच्छे से नहीं चिपकता है तो तेल बाहर गिरने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। दोस्तों, अगर आपको यह करने में परेशानी आ रही है तो मार्केट में इसके लिए मोल्ड्स भी आते हैं। आप चाहें तो उसे खरीद कर भी यूज़ कर सकते हैं। वह आसानी से आप लगा लेंगे और तेल भी नहीं गिरेगा। इसके बाद हमें तेल को गुनगुना करना है। तेल को उंगली डालकर चेक करें कि यह ज़्यादा गर्म तो नहीं है। हमें हल्का गर्म तेल ही यूज़ करना चाहिए। ज़्यादा गर्म तेल से स्किन जलने का खतरा रहता है, इसलिए ध्यान रखें तेल ज़्यादा गर्म ना हो। कॉटन की सहायता से ही हमें तेल को डालना है। जब रिंग पूरी भर जाए तो तेल डालना बंद कर दें। ध्यान रखें कि तेल बाहर न गिरे। अब तेल को ऐसे ही ठंडा होने के लिए रहने दें। जब पाँच से छः मिनट में तेल ठंडा होने लगे तो उसे निकाल कर दोबारा से गुनगुना कर लें। ऐसे ही तीन से चार बार हमें करना है। यह पूरी प्रोसेस हमें 20 से 30 मिनट तक करना है।
फिर लास्ट में हम बस्ती को निकाल कर घुटने की मालिश करेंगे। यह मालिश आप दो से पाँच मिनट तक करें। दोस्तों, पंचकर्म में मालिश पहले की जाती है, लेकिन यहाँ पर जब हम जानुबस्ती लगा रहे हैं, यहाँ हम मालिश बाद में करते हैं, क्योंकि अगर हम मालिश पहले करेंगे तो जो आटा हम चिपकाते हैं वह चिपक नहीं पाता है। और इस बात का भी ध्यान रखें कि जब हम मालिश करें तो घुटनों पर या किसी भी जोड़ पर हमें मालिश गोल गोल ही करना चाहिए। इस पूरी प्रोसेस में तेल अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है और हमारी मांसपेशियां भी रिलैक्स हो जाती हैं और आपको तत्काल ही लाभ प्राप्त होता है। आप चाहें तो हल्का सा गायत्री मंत्र भी चला सकते हैं। यह मरीज को मानसिक सुकून देता है। दोस्तों, जानुबस्ती के बाद घुटने को ढक कर रखें। ध्यान रखें कि हमें हवा नहीं लगना चाहिए। आप चाहें तो स्टॉकिंग्स या पजामा भी पहन सकते हैं। पंचकर्म के दौरान अपना नॉर्मल काम करते रहें, लेकिन एक्स्ट्रा काम ना करें, ज़्यादा काम करने से बचें। हमारा मकसद है कि तेल को अच्छे से हम एब्जॉर्ब करवाएं, ताकि जो लुब्रिकेशन की कमी आई है और जो वात के कारण दर्द हो रहा है वह कम हो जाए, क्योंकि तेल जो है वो स्निग्धता प्रदान करता है, एक तरीके से लुब्रिकेशन देता है और इस कारण से वात कम हो जाएगा और हमारा जो दर्द है वह भी कम हो जाएगा। दोस्तों, जानुबस्ती एक ऐसी प्रक्रिया है जो आपको कम खर्चे में बहुत ज़्यादा लाभ देती है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों अब आप जानुबस्ती आसानी से घर पर लगा सकते हैं। इसी उम्मीद के साथ मैं आपसे फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में। धन्यवाद।